नमस्कार विश्मी किचन में आपका स्वागत है आज मैं बनाने वाली हूँ पाउंड केक और पाउंड केक के मज़िदार बात यह है कि इसमें मुख्य रूप से तीन चीज पढ़ता है और तीनों एक ही अनुपात में पढ़ता है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं स सारे ट्राइफ फूंट को चौप कर लूगी एकदम बारी कट होने के बाद सेमय इसको एक पाउल में रख लूगी ड्राइफ फूंट को साइट में रखने के बाद से मैं अब दूस्रे प्रोसेस के तरह चलूगे यहां मैं 180 ग्राम मैदा लोंगे शानी की साहता से छान लोंगे और छानने के बाद से इसको साइड में रख दूँगे बेकिंग पैन को बटर की साहता से ग्रीस कर लोंगे उसके बाद से मैदा का डस्टिंग कर लोंगे और इसके अंदर जो एकसेस मैदा है इसको पैन को टैप करके छान देंगे इसको मैं अब साइड में रख दूंगी एक पाउल के अंदर मैं 180 ग्राम बटर डालूंगी सेम कौन्टीटी में 180 ग्राम मैं चीनी डालूंगी आप चाहें तो पिसा हुआ चीनी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं आप में खड़ा ही चीनी डाल दी हूँ और दोनों को हैंड बिलेंडर की सहाथा से मिक्स कर लेंगे अगर आपके पास हैंड बिलेंडर नहीं है तो आप चमच की सहाथा से भी उसको मिक्स कर सकते हैं चमत से फैटने में थोड़ा पहनत लगेगा और टाइम भी थोड़ा ज़्यादा लगेगा तो आप पेशेंस के साथ इसको फैटे इसको तब तक फैटेंगे जब तक चीनी और मक्षन का रंग क्रीमी कलर में ना आ जाए इसको लागतार फेटने से इसमें हावा भर जाता है और हावा भर जाएगा तो केक फुलेगा और केक बहुत ही अच्छा बनेगा ये फेटते फेटते देखे इसका कलर चेंज हो गया है इसको मैं थोड़ा पास करके दिखा रही हूँ और अब मैं इसके अंदर 180 ग्राम मैदा थोड़ा थोड़ा करके डाल दूँगे मैदा अच्छे से मिक्स करने के बाद से इसका टैक्शर देखे कितना बढ़िया हो गया है और अब मैं इसके अंदर अंडा डालूँगे आप चाहे तो अंडा स्किप कर सकते हैं इसके जगब पे दही डाल सकते हैं अगर आपको दही वाला वीडियो देखना है तो एक बार कॉमेंट करके जरूर बताईएगा मैं दही डाल के एक वीडियो बना दूँगी मैं इसमें 180 ग्राम का अनुपात ली हूँ तो इसके अंदर मुझे चार अंडे डालने की जरूरत पड़ेगी तो मैं इसके अंदर चार अंडे फोड़ के डाल देती हूँ उसके बाद से इसको अच्छे से फिट लोगे ये बेटर जब तक मेरा तयार होगा तक तक मैं ओवन को प्री हीट कर लेती हूँ वनिला एसे डालने के बाद से ये मेरा लाइट और फुलपी बेटर बन के तयार हो चुका है और अब मैं इसके अंदर जो ड्राइ फ्रूट्स कट की थी उसके अंदर टूटी फ्रूटी था उसको डालके एक बार मिक्स कर लोगे अच्छे से मिक्स करने के बाद से अब मैं बेकिंग पैन के अंदर डाल दूँगे बेकिंग पैन के अंदर डालने के बाद से इसको मैं टैप टैप करके एक अच्छा सा सेब दे दूँगे और सेब देने के बाद से इसको प्री हीट ओवन के अंदर डाल दूँगे 180 degree temperature पे pre-hit कर ली थी और अब मैं बीच वाले रैक पे इसको रख दूँगे और 180 degree temperature पे ही मैं एक घंटे के लिए इसको बिक कर लूँगे तो ये हमारा pound cake बन के तयार हो चुका है और अब मैं इसको चाको की सहायता से किनारे किनारे से थोड़ा सा छीरा लगा लूँगे उसके बाद से इसको मैं पलट दूँगे पलटने के बाद से इसको मैं slice में cut कर लूँगे आप चाहें तो मोटा पतला जैसे चाहें वैसे cut कर सकते हैं यह देखिए हमारा के कितना अच्छा बना है इसका टेक्चर भी बहुत अच्छा आया है आप एक बार जरूर बनाईएगा क्योंकि यह बनाना बहुत ही आसान है तो अगर आपको यह रेस भी पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक, सस्क्राइब और कॉमेंट करना ना भू वीडियो के आंतर बने रहने के लिए थाइंक्यू सो मच